हाय स्टूडेंट्स, इस वीडियो में बात करने वाला हूँ कि आई के साथ वर का प्रयोग क्यों होता है, किस स्थिति में होता है, कब होता है। तो समझें, जनरली हम जानते हैं कि आई के साथ वाज का प्रयोग होता है क्योंकि I first person singular number है। बाकी सब केसेस में वैसे एक एक्सेप्शनल केस ही है, हम सभी जानते हैं आई सिंगुलर होते हुए भी डू का प्रयोग लेता है जो कि एक प्लुरल है, हैव का प्रयोग लेता है जो कि एक प्लुरल है, लेकिन एक एक्सेप्शनल केस है कि हम इसके साथ वाज का प्रयोग करते हैं जनरल अर्थ में, सामान्य अर्थ में। तो वर का प्रयोग क्या इसके साथ होता है? यदि होता है तो कब होता है? तो प्रयास कीजिएगा समझने का। तो मैंने ऊपर में सबसे पहले लिखा है किस स्थिति में होता है, शॉर्ट में एक लाइन में मैंने लिखा है फॉर एन इमेजिनेटिव सिचुएशन, एक कल्पनात्मक परिस्थिति के लिए। कैसी स्थिति के लिए? एक कल्पनात्मक, जो हम कल्पना करते हैं, यानी जो वास्तविकता नहीं होती है, दैट इज़ नॉट ट्रू, जो कि सच नहीं होता। स्वाभाविक कल्पना है तो वो सच नहीं है। तो हमने लिखा भी है, थोड़ा थ्योरी सुनिएगा ध्यान से। जनरली सामान्यतः वी यूज़ वाज, हम वाज का यूज़ करते हैं विथ आई, आई के साथ। बट लेकिन समटाइम्स कभी कभी we have to use were, हमें वर का प्रयोग करना होता है इन ऑर्डर टू डिपिक्ट, दर्शाने के लिए ए डिफरेंट मीनिंग, एक अलग अर्थ, यानी सामान्य से हटकर जब एक अलग अर्थ हम दर्शाना चाहते हैं किसी वाक्य का, ऑफ द सेंटेंस, तो उस स्थिति में हम आई के साथ वर का प्रयोग करते हैं। अब इसे वेयर भी पढ़ते हैं बच्चे, तो पढ़ सकते हैं ये, लेकिन रीजनल प्रोनाउंसिएशन है इसका, और यदि हम स्टैंडर्ड प्रोनाउंसिएशन करें तो इसका वर ही सही प्रोनाउंसिएशन है। हाँ, तो हमने हिंदी में भी लिखा है शॉर्ट में कि वर का प्रयोग आई के साथ वाक्य के अलग अर्थ को बताने के लिए किया जाता है। तो उदाहरण देखेंगे तो ज़्यादा क्लियर होगा, स्पष्ट होगा। तो आइए उदाहरण के साथ ही कुछ हम लोग ज़्यादा कॉन्सेप्ट क्लियर करते हैं। तो पहले मैंने कुछ एग्जाम्पल्स लिए हैं जिसमें हमने वाज का प्रयोग किया हुआ है। तो जैसे कि मैं विद्यालय की तरफ जा रहा था, पास्ट कंटिन्यूअस टेंस है, हम सभी जानते हैं आई के साथ वॉज का प्रयोग होता है। I was walking to the school, मैं विद्यालय की तरफ जा रहा था। मैं दुकान की तरफ जा रहा था, I was walking to the shop, I was walking to the store, कुछ भी हो सकता है। तो ये स्वाभाविक है, ये present sorry past continuous tense है, इसलिए ऐसा यहाँ पर हुआ है। दूसरे सेंटेंस की बात कर लें तो ये पास्ट के कुछ हैबिट को या फिर पास्ट के सिचुएशन को बता रहा है, आ, लेकिन ये सच है, ध्यान दीजिएगा, ये सब सच है। जब मैं छोटा था, व्हेन आई वाज यंग, मुझे क्रिकेट खेलना पसंद था। ये सच्चाई है ना, कोई सच्चाई बता रहा है। I liked to play cricket या I liked playing cricket. To लगाएंगे तो आई एन जी मत लगाइएगा, टू के साथ वी वन ही आता है, या फिर टू नहीं लगाएंगे तो इन्फिनेटिव यानी जिरंड हम लोग यूज़ कर सकते हैं।
अब देखिए कुछ और सेंटेंसेस हैं उसके एग्जांपल्स, ये हैं आपके वर के, क्योंकि इसमें हम वर का प्रयोग करेंगे क्योंकि ये जितने भी सेंटेंसेस हैं सब में एक कल्पनात्मक परिस्थिति को दर्शाया गया है। जैसे मैं कह रहा हूँ कि यदि मैं अमीर होता, if I was rich, बिल्कुल गलत। हम क्या बोलेंगे, if I were rich, क्योंकि मैं अमीर हूँ नहीं, मैं एक ऐसी स्थिति की कल्पना कर रहा हूँ कि यदि अमीर होता तो क्या करता, है ना। और एक और बात ध्यान दीजिएगा, जब आई के साथ वर लगा रहे हो तो इसके दूसरे पार्ट में वुड लगाइएगा। If I were rich, मैं तुम्हें कार खरीद देता, I would buy you a car, I would buy you a car. यदि मैं तुम्हारी जगह होता, यदि मैं तुम्हारी जगह होता मैं कड़ी मेहनत करता, तो रहे ना रहे ज़्यादा फर्क नहीं पड़ता है। If I were you, यदि मैं तुम होता या फिर तुम्हारी जगह होता, बात तो वही है। यदि मैं तुम्हारी जगह होता, if I were you I would work hard, मैं कड़ी मेहनत करता, I would labour hard, work hard, है ना। और एक आखिरी एग्जाम्पल है, यदि वह औरत होता तो उसके ढेर सारे बच्चे होते। थोड़ा फनी है सेंटेंस हमने लिया है, तो इसको इंग्लिश में कैसे बोलेंगे, if he were a woman, if he were a woman, यदि वह एक औरत होता, he would have lots of children या लॉट्स ऑफ बेबीज़, उसे ढेर सारे बच्चे होते। तो I hope it was quite interesting and you learn to, आपने सीखा भी कुछ इससे। तो आपके लिए मैं एक एग्जांपल छोड़ जा, छोड़े जा रहा हूँ। सबसे ऊपर में मैंने एक एग्जांपल आप ही के लिए लिखा हुआ है, यदि मैं पक्षी होता तो आसमान में उड़ता, यदि मैं पक्षी होता तो आसमान में उड़ता। काफ़ी कॉमन सेंटेंस है, एग्जाम में बराबर पूछा जाता है, वन मार्क्स का ऑप्शनल रहेगा कि वाज लगाना है कि वर लगाना है। तो आप इसे ट्रांसलेट करके कमेंट बॉक्स में कमेंट करें तो मैं बताऊंगा जो करेक्ट आंसर होगा। यदि आप करेक्ट, करेक्ट बताते हैं तो बहुत ही अच्छी बात है, अब मुझे भी समझ आ जाएगा आपने सीखा या नहीं सीखा। धन्यवाद इस वीडियो देखने के लिए। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए बाय।